साइड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें FLAME MEDIA और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिले एक्सक्लूसिव खबरें। संजय राउत मुंबई में जेल के अंदर बंद हैं। तमाम तरह की कोशिशें वो कर चुके हैं लेकिन जेल से बाहर आ नहीं पा रहे हैं। लेकिन कभी भी कोशिशों में लगे हैं कि कैसे भी जेल से बाहर आए और कैसे भी काल कोठरी से छुटकारा मिले। अब इस बीच मुंबई से जो खबर आ रही है वो हैरानी से भी परे है, यानी कि हैरानी से भी बहुत आगे की है, क्योंकि हालात यहां तक कहे जाने लगे हैं, सवाल यहां तक उठने लगे हैं कि क्या संजय राउत को उद्धव ठाकरे पर से ही भरोसा उठ गया है? क्या राउत को अब उद्धव का करीबी कहलाने में दिक्कत होने लगी है? क्योंकि तस्वीरें कुछ ऐसा ही कह रही हैं और इसके पीछे जो चर्चाओं का बाजार गर्म है उसने मुंबई की गर्मी को और ज्यादा बढ़ा दिया है, क्योंकि राज ठाकरे और संजय राउत की जुगलबंदी की खबरें आ रही हैं, नए गठजोड़ की खबरें आ रही हैं। तो बताते हैं आपको क्या है नया मामला, कैसे नए ठाकरे की एंट्री से मुंबई में मचा कोहराम। आप इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या राज ठाकरे ही अब संजय राउत का उद्धार कर पाएंगे, कमेंट जरूर करें। वैसे आपको याद दिला दें कि हमारा ब्रांड न्यू Vlog आ चुका है जो कि धमाल मचा रहा है। उसे देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करें और सपोर्ट करने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर से जरूर करें। तो संजय राउत ने जेल से बाहर आने के लिए पहले केस को ही अवैध बताया और फिर ई डी की कार्रवाई को गलत बताया, लेकिन यहां तो सुप्रीम कोर्ट ने ही ई डी के एक्शन को सही ठहरा दिया। उसके बाद संजय राउत ने जमानत की अर्जी लगाई और साथ ही साथ अपने भाई सुनील राउत को दिल्ली भी भेजा और दिल्ली में बी जे पी से सुनील राउत की डील की खबर आई, संजय राउत की डील की खबर आई। हालांकि इसमें अब तक कुछ हो नहीं पाया और संजय राउत जेल के अंदर अब भी छटपटा रहे हैं, जेल से बाहर निकलने के लिए, राहत पाने के लिए बेहद हाथ पैर ज्यादा मार रहे हैं। लेकिन अब जो नया अपडेट आया है वो हैरानी भरा है, या कहें कि हैरानी से भी परे है, बहुत ज्यादा आगे का है। अब पहले आपको बताते हैं कि मुंबई में नया डेवलपमेंट आखिर हुआ क्या और फिर बताएंगे कि उसके मायने क्या हैं और क्यों राज ठाकरे और संजय राउत के गठजोड़ की बात कही जा रही है। असल में मुंबई और आसपास में इन दिनों एक फोटो जबरदस्त तरीके से वायरल हो रही है। सोशल मीडिया पर वायरल हो रही ये तस्वीर एम एन एस चीफ और उद्धव ठाकरे के चचेरे भाई राज ठाकरे और संजय राउत की है। इस तस्वीर में राज ठाकरे बेहद ही ज्यादा रुआंसे नजर आ रहे हैं, उनके आंसू निकल रहे हैं, जबकि बगल में संजय राउत भी खड़े हैं जो कि बिल्कुल शांत हैं। अब ये तस्वीर नवंबर दो हज़ार बारह की है, जब बाला साहेब ठाकरे दुनिया को छोड़कर चले गए थे और अब राज ठाकरे ने भले ही अपनी अलग पार्टी बना ली थी, लेकिन राज ठाकरे ने हमेशा ही बाला साहेब को ही अपना आदर्श माना और गुरु माना। अब करीब सोलह साल पुरानी तस्वीर वायरल हो रही है और इसके पीछे कई बातें हो रही हैं, कई बातें कही जा रही हैं और यह भी कहा जा रहा है कि तस्वीर वायरल हुई नहीं है बल्कि वायरल की गई है। जी हां, असल मामला क्या है, क्यों ये सब कुछ हो रहा है, मायने क्या है, वो आप समझिए।
कहा जा रहा है कि ये तस्वीर संजय राउत के करीबियों ने ही वायरल की है। जी हां, ये बड़ी बात आपको बता रहे हैं कि इस तस्वीर को लेकर मुंबई और आसपास में जबरदस्त बज है कि ये फोटो संजय राउत के करीबियों ने ही वायरल की है ताकि प्रेशर गेम खेला जा सके। हालांकि खुलकर तो कोई कुछ नहीं बोल रहा, लेकिन संजय राउत के करीबियों का, सपोर्टर्स का यह भी मानना है कि पूर्व सी एम उद्धव ठाकरे ने संजय राउत को बचाने की, जेल से निकालने की कोई कोशिश नहीं की और इसी वजह से संजय राउत को ज्यादा परेशान किया जा रहा है। और यही नहीं, राउत के समर्थकों को तो यह भी लगता है, उनका यह भी मानना है कि अगर उद्धव ठाकरे चाहें तो संजय राउत को बेल क्या पूरे मामले से ही छुटकारा मिल सकता है, लेकिन उद्धव ठाकरे क्यों नहीं राउत की मदद कर रहे ये नहीं पता। ऐसा राउत के समर्थकों का मानना है, ऐसा संजय राउत के समर्थकों का कहना है। अब तस्वीर की बात पर आए तो ये जबरदस्त चर्चा है कि ये तस्वीर उद्धव ठाकरे पर प्रेशर बढ़ाने के लिए वायरल की जा रही है। जी हां, ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि इस तस्वीर को वायरल करने के पीछे खास मकसद बताया जा रहा है, जिसमें उद्धव ठाकरे को प्रेशर में लेना है और यह दिखाने की कोशिश की जा सकती है कि संजय राउत के राज ठाकरे से भी करीबी संबंध है और संजय राउत राज ठाकरे से भी हाथ मिला सकते हैं अगर उद्धव ठाकरे ने आगे भी मदद नहीं की। जी हां, ये कोशिशें यहां पर हो रही हैं क्योंकि राउत समर्थकों का मानना है कि राज ठाकरे के बी जे पी नेताओं से, सेंटर से अच्छे संबंध है और अगर वो पैरवी करेंगे तो संजय राउत की मुश्किल आसान हो सकती है। और दूसरी बात यह होगी कि उद्धव ठाकरे के विरोधी माने जाने वाले राज ठाकरे लाइमलाइट में आ जाएंगे, यानी कि दोनों तरफ से विन विन सिचुएशन होगी। तो ये उद्धव ठाकरे के लिए भी चुनौती होगी। लिहाजा यहां पर बड़ा खेल चल रहा है, बड़ा बवाल पीछे चल रहा है और तस्वीर के पीछे बहुत सारी बातें कही जा रही हैं, तस्वीर के पीछे बहुत सारे राज चल रहे हैं। सूत्रों के हवाले से खबरें तो यहां तक है कि संजय राउत के करीबी दोस्त ने राज ठाकरे से मुलाकात भी की है। जी हां, बड़ी खबर ये सूत्रों के हवाले से आपको बता रहे हैं। राज ठाकरे से संजय राउत को लेकर, राउत को बचाने को लेकर, राउत को जेल से छुड़ाने को लेकर बात की गई। और यही नहीं, सूत्रों के हवाले से खबर यहां तक है कि राज ठाकरे जल्दी जेल जाकर भी संजय राउत से मुलाकात कर सकते हैं और इसके लिए बाकायदा कोर्ट में अर्जी दे सकते हैं, क्योंकि बिना कोर्ट की इजाजत के कोई बाहरी आदमी, परिवार के बाहर का कोई भी इंसान जेल जाकर मिल नहीं सकता है। और यहां पर इसे लेकर संजय राउत को मिलने को लेकर राज ठाकरे कोर्ट से अर्जी लेकर, कोर्ट से परमिशन लेकर जेल जा सकते हैं। ऐसी भी खबरें सूत्रों के हवाले से आ रही हैं, क्योंकि राज ठाकरे भी इस मुद्दे को महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव से पहले भुनाना चाहते हैं, अपनी पॉपुलैरिटी को आगे बढ़ाना चाहते हैं और संजय राउत का साथ चाहते हैं। तो राउत के करीबी राज ठाकरे के जरिए संजय राउत को जेल से बाहर निकालना चाहते हैं। अब ऐसे में मुंबई में चर्चाओं का बाजार गर्म है, कोहराम मचा हुआ है, क्योंकि संजय राउत तो हमेशा से ही मातोश्री के करीबी रहे हैं और उद्धव ठाकरे के लिए चाणक्य का काम भी किया। और माना यह भी जाता है कि उद्धव ठाकरे को सी एम बनाने में बड़ा रोल संजय राउत का भी रहा है। लेकिन अगर ऐसा है कि वो राज ठाकरे के करीब जाना चाहते हैं तो ये बहुत बड़ी खबर है जो कि महाराष्ट्र की सियासत में हलचल ला सकती है, क्योंकि सवाल तो यहां तक खड़ा होने लगा है कि क्या संजय राउत को उद्धव ठाकरे पर भरोसा नहीं रहा और क्या इसीलिए राज ठाकरे के पास जाना चाहते हैं। अब जो भी हो, मुंबई और आसपास वायरल हो रही इस तस्वीर के जबरदस्त मायने निकल कर आ रहे हैं, जिसने नई सियासत को जन्म दे दिया, नए गणित को, नए समीकरण को जन्म दे दिया। और सबसे बड़ी बात यह भी है कि अगर ऐसा होता है, यानी कि राज ठाकरे की मदद से संजय राउत बाहर निकलते हैं या कहें कि राज ठाकरे संजय राउत की मदद भी करते हैं, तो फिर उद्धव ठाकरे क्या करेंगे ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि उद्धव ठाकरे को वैसे ही कई सारे विधायकों ने, सांसदों ने छोड़ दिया है, उनसे अलग होकर शिंदे सरकार तक बन चुकी है। और ऐसे में अगर संजय राउत भी उद्धव ठाकरे से अलग होते हैं और उद्धव ठाकरे पूरी तरह से अकेले अलग थलग पड़ सकते हैं। हालांकि राज ठाकरे संजय राउत की मदद को तैयार हो जाएं, इनका गठजोड़ हो जाए, अभी ये कोई गारंटी नहीं है कि तब भी संजय राउत को मदद राहत मिली जाएगी या फिर कहें कि जेल से बाहर आई जाएंगे या केस से बच जाएंगे, ऐसा पूरी तरह से कोई गारंटी नहीं है, कुछ ऐसा पॉसिबिलिटी हंड्रेड परसेंट नहीं है। लेकिन कुल मिलाकर अब यही बात यहां पर कही जा रही है कि राउत के अंदर जेल से बाहर निकलने की छटपटाहट दिख रही है। उद्धव ठाकरे के धुर विरोधी के पास जाने की चर्चाओं ने सियासत के बाजार को गर्म कर दिया है। तो आपका इस पूरे मामले पर क्या कहना है? क्या राज ठाकरे संजय राउत को मदद दिला पाएंगे, राहत दिला पाएंगे? और कमेंट करके आप भी अपनी राय जरूर दें, वीडियो को अभी शेयर भी करें। FLAME MEDIA report. वैसे आपको याद दिला दें कि हमारा ब्रांड न्यू Vlog आ चुका है जो कि धमाल मचा रहा है। उसे देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करें और सपोर्ट करने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर से जरूर करें।